Hello friends, Archu perfect kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं gajar ka halwa, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में और सबका फेवरेट भी होता है। तो gajar ka halwa आप बनाइए, बहुत ही tasty बनता है और कुकर में बनाइए, झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो ये tasty के साथ इसमें विटामिन्स भी पाई जाती हैं। इसमें विटामिन्स ये पाई जाती है जो आँखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो gajar ka halwa आप ज़रूर बनाइए और खाइए। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम कुकर रख देंगे गर्म होने के लिए। कुकर जब एकदम गर्म हो जाएगा तब इसमें हम घी को डालेंगे। तो तब तक हम कुकर को गर्म हो जाने देते हैं। तो ये देखिए कुकर गर्म हो चुका है। अब इसमें हम घी डालेंगे थोड़ा सा। तो ठंडी का सीज़न है तो घी इस समय थोड़ा जमा होता है, तो इसीलिए हम इसमें चम्मच से निकाले हैं, तो इसमें डाल देते हैं। तो घी को भी हम गर्म हो जाने देते हैं। घी जब गर्म हो जाएगा एकदम से तभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी इलायची। तो एकदम से गर्म हो रहा है घी। हम थोड़ा सा इलायची दाना इसमें डाल देते हैं, अच्छा टेस्ट आने के लिए इलायची आप हलवे में ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा लगता है इसका टेस्ट। तो इलायची को थोड़ा हो जाने देते हैं, फिर इसमें हम गाजर को डालेंगे। तो थोड़ा हम चला देते हैं इसको अच्छे तरीके से। हम इसमें गाजर को डाल देते हैं। मैंने कद्दूकस कर लिया था पहले से ही गाजर को। अगर आप चाहें तो इसको गाजर को काट के इसमें डाल सकते हैं, काट काट के छोटे छोटे टुकड़े में इसको बना सकते हैं। तो मैंने कद्दूकस कर लिया था पहले से ही, इसको ले लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं। तो गाजर को आप काट कर भी कुकर में ऐसे डाल के उबाल के बना सकते हैं। अगर आप कद्दूकस नहीं कर सकते हैं तो इसको मिक्सी में भी पीस कर बना सकते हैं। तो जैसा आपको आसान लगे वैसा आप बनाइए, बहुत ही अच्छा बनता है। घिस के भी अच्छे से बन जाता है। आप देखिएगा ये कितना अच्छा बनेगा। तो मैंने घिस के ही रख दिया था, इसीलिए हम घिस के इसको बना रहे हैं। तो इसको बराबर चलाते रहेंगे ताकि नीचे पकड़े ना, अच्छे से इसको पक जाए। अगर आप भूनेंगे नहीं गाजर को तो एकदम उबला उबला लगेगा, जैसे गाजर को उबाला जाता है वैसे लगेगा कि उबला उबला हलवा बना है। तो इसीलिए थोड़ा सा इसको भून लें, भूनने से ज़्यादा tasty बनता है, नहीं तो उबला उबला लगता है खाने में। तो इसको अच्छे से आप भून लें। तो भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट। ये मैंने ले लिया है काजू, बादाम, किशमिश, इसको डाल देते हैं इसी में। अब इसको डालने के बाद हम थोड़ा सा इसमें दूध डाल देंगे। मैंने एक कप दूध ले लिया है, इसमें हम डाल देते हैं। अगर आप और दूध लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा और डाल सकते हैं। तो दूध को डालकर हम इसको बंद कर देंगे कुकर को चलाकर। तो ये चलाकर हम इसको बंद कर देंगे कुछ देर के लिए। जब ये पक जाएगा अच्छे से तब इसको हम खोलेंगे। तो हम ढक्कन को बंद कर देंगे। ढक्कन बंद करने के बाद कुछ देर इसको पकने देते हैं। पकने के बाद हम इसको उतारेंगे। तो इसमें दो सीटी लगाना है आपको, दो सीटी में हो जाएगा अच्छे से।
देखिए सीटी आ रही है, दो सीटी आ चुकी है। अब देखते हैं कि ये हो गया है अच्छे से या नहीं हुआ है। तो कुकर खोल कर देख लेते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से हो गया है, एकदम पक चुका है अच्छे से। तो इसको हम चला देते हैं बराबर से। देखिए अच्छे से एकदम पक चुका है हलवा, यानी कि गाजर अभी तो पक चुका है, अभी हलवा नहीं बन के तैयार हुआ है। तो हम गैस को फिर से ऑन कर देते हैं। अब इसको हम थोड़े ही भून लेंगे। तो हम इसमें चीनी को डाल देते हैं। मैंने एक कटोरी में चीनी ले लिया है, एकदम भर के नहीं लिया है। गाजर वैसे मीठा होता है तो इसीलिए हम ज़्यादा चीनी नहीं डालेंगे इसमें। जितना गाजर है आप उसी हिसाब से चीनी को डाल सकते हैं। तो चीनी को डालने के बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो चीनी जब एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए तब तक हम इसको मिक्स करते रहेंगे। तो चीनी को मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा खोया डाल देंगे। खोया डालने से और भी अच्छा टेस्ट आता है, तो आप खोया डाल दें। अगर आपके पास है खोया तो आप डाल दें, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो हमने डाल दिया है खोया को, अब खोया को भी मिक्स कर लेंगे हम। तो इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा और पक जाने देते हैं, एकदम जब थोड़ा सूखा हो जाए तब हम इसको निकालेंगे। अभी इसमें थोड़े पानी देखिए निकल रहा है, तो जब तक ये पानी सूख जाए तब तक हम इसको चलाते रहेंगे, भूनते रहेंगे, पकाते रहेंगे।
तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में, बनके एकदम रेडी है हलवा स्वादिष्ट सा। तो अगर आपको जल्दी में कहीं जाना है तो आप कुकर में झटपट बनाकर ये स्वादिष्ट हलवा खा सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाता है कुकर में। तो आप ऐसा स्वादिष्ट हलवा बनाकर ज़रूर खाइएगा। अब इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। देखिए कितना स्वादिष्ट हलवा बनके एकदम रेडी है। इसको मैंने सर्व कर दिया है प्लेट में। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए वेरी वेरी thanks.